तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा IDBI Bank का net banking आप कैसे रजिस्ट्रेशन करेंगे और कैसे इसमें Login करेंगे। तो आप सभी को रिक्वेस्ट करूंगा कि फ्री में सब्सक्राइब है, आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आने वाले समय में मैं वीडियो अपने चैनल पे अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको जल्दी से सबसे पहले मिलेगी। बहुत सारे लोग देखते हो, आप अपना काम भी करते हो बट सब्सक्राइब नहीं करता हो, प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो यहाँ पर Login पे जाएंगे, यहाँ पर पर्सनल Login. अगर IDBI Bank, हम ये नहीं कहेंगे कि बहुत बढ़िया बैंक है, बट इसमें अगर आप अपना business account, current account opening करोगे तो आपको फायदेमंद होगा। तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन जो है, रजिस्टर नाउ, इसमें आप क्लिक करेंगे। इसमें आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको टाइटल सिलेक्ट करनी होगी। आप अपने हिसाब से टाइटल यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। टाइटल सिलेक्ट करने के बाद आपको Customer ID, Customer ID कहाँ से मिलेगी, बैंक पे बोलेंगे, जब अकाउंट ओपनिंग हो जाएगा तो बैंक से आपको Customer ID दे देगा और अकाउंट नंबर तो आपके पास है ही। तो इसमें Customer ID और अकाउंट नंबर देके ही प्रोसेस करना होता है। तो ये एक इजी प्रोसेस है। और अभी जो है IDBI Bank से अगर आपका एटीएम कार्ड जब कुरियर पे आता है बाई पोस्ट से, तो इसका बाद क्या करना होगा, आपको कस्टमर केयर पे कॉल करके आपको एटीएम का password जनरेट करनी होगी। password जनरेट करने के बाद आप जो है इसमें Login कर पाएंगे। अगर ब्रांच से भी अगर आपका आईडी password क्रिएट कर देगा फिर भी आप Login नहीं कर पाएंगे। मेरा ऑलरेडी रजिस्टर्ड है। इसके बाद आपको एटीएम कार्ड का डिटेल्स देके इसमें रजिस्टर करना होता है, ठीक है। तो password आप कस्टमर केयर पे कॉल करके एटीएम का password जनरेट कर लीजिएगा। ऑफिशियल वेबसाइट से ही कस्टमर केयर का नंबर लीजिएगा या ब्रांच से आप नंबर ले सकते हो, या आपके जो चेक होगा उसमें भी कस्टमर केयर का नंबर है। तो इसके बाद Login आप कैसे करेंगे, देखिए Login करने के लिए आपको password जनरेट करना होगा। password फर्स्ट टाइम आप Login करने के लिए आपको password जनरेट करनी होगी। तो password जनरेट के लिए आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसमें आपको यूजर Login आईडी, जिसमें आपका Customer ID होगी और अपना अकाउंट डिटेल्स देके कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद इसमें आपको और भी डिटेल्स भरनी होगी। वीडियो को एंड तक देखिए। और फिर से रिक्वेस्ट कर रहा हूं, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए और बेल आइकन को दबा के रखिएगा ताकि आने वाले समय में वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। इसके बाद आपका डेबिट कार्ड का डिटेल्स यहाँ पर देनी होगी। जो आपका एटीएम कार्ड है उसका डिटेल्स आपको यहाँ पर पूरा देना होगा। कार्ड का नंबर, एक्सपायरिंग डेट, पूरा डिटेल्स आप यहाँ पर भर देंगे। इसके बाद आपको टर्म एंड कंडीशन को Agree करके कंटिन्यू करना है। प्रोसेस इजी है, लेकिन आपको खुद ही करना होगा। आपके बाई पोस्ट में एटीएम कार्ड आएगी, आपको कस्टमर केयर पे कॉल करके password जनरेट करनी होगी। इसके बाद आप खुद ही रजिस्टर करके खुद ही Login कर सकते हो। अगर ब्रांच से रजिस्टर करेंगे फिर भी आपको एटीएम कार्ड से ही Login होगा। तो कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देंगे तो आपको एक ओटीपी आएगी, वन टाइम password आएगा आपके मोबाइल नंबर पे, जो आपका रजिस्टर मोबाइल है उसमें ओटीपी आएगी। तो ओटीपी को आप यहाँ पर पुट कर देंगे, करने के बाद मतलब टाइप कर देंगे। अगर आपके पास ओटीपी नहीं आता है तो आप यहाँ से रिसेंड कर सकते हो और करने के बाद यहाँ पर कंटिन्यू कर दीजिएगा। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पर रिसेंड कर सकते हो, रिसेंड ओटीपी।
तो इसके बाद आपको नेक्स्ट प्रोसेस पे आना है। इसमें आप क्या क्या बनाएंगे, जैसे आप इसमें Login password है, ट्रांजैक्शन password है और एक्सेस भी आप यहाँ से सेटअप कर सकते हो कि अकाउंट का एक्सेस क्या रहेगी। आप सिर्फ देखेंगे, मतलब ट्रांजैक्शन हिस्ट्री देखेंगे या आप ट्रांजैक्शन करेंगे भी। तो इसमें दो मोड है, इसमें ओनली व्यू है और दोनों है, व्यू एंड ट्रांजैक्शन। तो इसी को एनेबल कीजिएगा, इसमें क्या होगा, आप व्यू भी कर पाएंगे और ट्रांजैक्शन भी कर पाएंगे। तो इसमें क्या करना होगा, आपके न्यू password यहाँ पर बनाना होगा, उसी को कंफर्म में डालनी होगी। न्यू मतलब password बनाइए, उसी को कंफर्म में डालिए, उसमें Login password है और ट्रांजैक्शन जो जो आपको एक्सेस चाहिए मतलब जनरेट करेंगे तो उसको सिलेक्ट करेंगे तो वो वही टेक्स्ट बॉक्स ओपन हो जाएगा। आपको अपने हिसाब से password यहाँ पर डालना है। देखिए याद रखिएगा, password जो है नॉर्मल password मत बनाइएगा, अच्छा password बनाइए और एवरी मंथ कम से कम आ, कोशिश कीजिएगा कि password को चेंज करें ताकि आने वाले समय में आपको कोई दिक्कत ना हो। और कोई भी बंदे अगर आपको कॉल करके ओटीपी वगैरह कोई भी डिटेल्स, अकाउंट रिलेटिव कोई भी डिटेल्स मांगता है तो आप कभी भी मत दीजिएगा, इसमें आपका फ्रॉड हो सकता है। अगर बैंक से बैंक कभी भी आपसे डिटेल्स नहीं मांगेगी तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि कॉल करके आपसे डिटेल्स मांग सकता है। इस केस में अभी कभी भी डिटेल्स मत दीजिएगा, ये मैं आप लोगों को बोलूंगी। तो यहाँ पर आप अपना डिटेल्स भरने के बाद password आप जो भी लिखना चाहते हो यहाँ पर आप टाइप करके लिख सकते हो। password इसके बाद चेंज भी कर सकते हो माई अकाउंट पे जाके। तो इसमें मैं फर्स्ट टाइम Login का दिखा रहा हूँ, तो अगर सब कुछ दिखाऊंगा तो बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा। तो ये वीडियो को हमें जो है छः सात मिनट के अंदर ख़त्म करना है। तो इसमें एनेबल करके सबमिट कर दीजिएगा। सबमिट करने के बाद इसमें देखिए आपका जो है password जो है जनरेट हो जाएगा, मतलब password आपका क्रिएट हो चुका है, आपका Login password, ट्रांजैक्शन password और आपका एक्सेस भी हो गया है। तो अपने हिसाब से अकाउंट ये कस्टमाइज आप कर सकते हो, मतलब आप अगर ओनली net banking से आप अगर ट्रांजैक्शन नहीं करना चाहते हो तो एक्सेस उसके हिसाब से दे सकते हो। इसके बाद आपका Login आईडी, आपका Customer ID, और Customer ID फिर से बताता हूँ बैंक से आपको मिल जाएगा। तो आप उसमें Customer ID है, आपका यूजर आईडी होगी, तो यूजर आईडी डालने के बाद आप इसमें कैप्चर डाल के कंटिन्यू टू Login बटन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर password देनी होगी। IDBI Bank का ये सिस्टम है, बाकी बैंक जैसे आईडी password सेम पेज में होता है, लेकिन इसमें आईडी अलग पेज पे होता है और password नेक्स्ट पेज में आपको देके Login करना होगा। तो यही है, मतलब इसी तरीके से आप जो है अपना अकाउंट को एक्सेस कर सकते हो। और एक ही हाँ, मतलब एक मतलब एक ही net banking से अगर आपका करंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट सब कुछ आप मैनेज कर सकते हो। सभी net banking, सभी बैंक का net banking का सिस्टम 90% सेम ही है, ठीक है। और इसमें एक काम करना होगा, आपको सिक्योरिटी क्वेश्चन यहाँ पर आपको सिलेक्ट करनी होगी और उस क्वेश्चन का आंसर आपको लिखना होगा। ये क्यों लगेगा, कभी भी अगर आप password फॉरगेट करना चाहते हो या password रिसेंड करना चाहते हो या प्रोफाइल में कुछ चेंजेस करना चाहते हो, तो कुछ भी अगर बड़ा अमाउंट का ट्रांजेक्शन करना चाहते हो तो उस केस में आप ट्रांजेक्शन password देंगे, ओटीपी देंगे, इसके बाद सिक्योरिटी क्वेश्चन का आंसर भी आपको देनी होगी, इसके बाद ही आपका ट्रांजेक्शन प्रोसेस होगा। तो इसको आप जो है ना लिखने के बाद इसको मतलब यहाँ पर लिखेंगे, वो आप अपने डायरी में या कुछ जगह पे नोट करके रखिएगा, ताकि आने वाले समय में अगर कहीं पे भी सिक्योरिटी क्वेश्चन का आंसर आपको देने लगे तो आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। इसके बाद यहाँ पर कंटिन्यू या कंप्लीट कर दीजिएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन आएगी, टर्म एंड कंडीशन का पेज है, तो टर्म एंड कंडीशन को आपको Agree करना होगा। देखिए रीड करके हमें कोई फायदा नहीं है क्योंकि हम बैंक यूज करेंगे, ठीक है, इतना बड़ा मतलब होता है तो इस वजह से हम Agree कर देते हैं, बैंक का ही है टर्म एंड कंडीशन। तो उसके हिसाब से इसके बाद यहाँ पर एक कैप्चा सिलेक्ट करनी होगी, ये सिक्योरिटी रीजन से है, इसमें आपको कुछ लिखना होगा, ऊपर में टेक्स्ट बॉक्स है उसमें कुछ भी लिख के आप उसमें कोई भी एक पिक्चर आप सिलेक्ट करके आप यहाँ पर सबमिट कर दीजिएगा, ताकि जब भी आप Login करेंगे तो ये पेज मतलब ये पिक्चर आएगा तो आपको पता चलेगी कि ये अकाउंट मेरा है। नया अकाउंट करेंगे तो ये अलर्ट शो होगा, कुछ दिन के बाद ये अलर्ट हट जाएगा, उसमें कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ये केवाईसी रिलेटिव है। तो इसी तरीके से आप अपने अकाउंट पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हो IDBI Bank का, और Login भी कर सकते हो। इजी प्रोसेस है। अगर आपको अकाउंट खोलनी है तो नियरेस्ट ब्रांच पे जाके अकाउंट ओपनिंग करना होगा। और IDBI Bank से मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत बढ़िया बैंक है, मैं इतना कर सकता हूँ अगर आप करंट अकाउंट खोलेंगे बिजनेस अकाउंट तो आप इजीली अपना अकाउंट को एक्सेस कर सकते हो। नॉर्मली ब्रांच पे ज़्यादा भीड़ होता नहीं है, तो आप जो है अपना अकाउंट में जो कोई भी प्रॉब्लम होगी जाओगे और प्रॉब्लम सॉल्व करके तुरंत आ जाओगे। तो यही था इन्फॉर्मेशन। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा। धन्यवाद।